नमस्कार, अपना नाम के के राज और आप देख रहे हैं EXAM BIHAR। आप सभी को बता दें कि जिस तरीके से मोदी जी का नारा था कि 400 पार, अब की बार 400 तो छोड़िए, उनका 300 तक सीट नहीं पूर पाया और 300 के नीचे आया है। और उसमें भी दो पार्टी का सहयोग है, जो कि बिहार के मुख्यमंत्री है और एक तेलंगाना के मुख्यमंत्री है, उप मुख्यमंत्री है, उनका सहयोग है, फिर जाके मोदी जी का कुछ सीट बरामद हुआ है। और इनका नारा था कि अब की बार 400 पार, 400 के तो पास भी नहीं पहुँचे, 300 के पास भी नहीं पहुँचे, 300 के नीचे रह गए। और इनको अब डर है कि कहीं सरकार गिर न जाए। और गिरने का कारण है कि नीतीश कुमार जी जो कि बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं, जो कि एक बार नहीं, सबसे बड़ा रिकॉर्ड नीतीश कुमार जी के नाम है पलटी मारने के नाम पे, क्योंकि वो इतना बार पलटी मारते हैं और यहाँ का ये मुख्यमंत्री कायम रहते हैं। तो 400 पार तो होने वाला है नहीं। और जिस तरीके से देखा जाए तो नीतीश कुमार जी इस बार क्या अपने मन पे, अपने कलेजा पे पत्थर रख के पाँच साल तक मोदी जी को पीएम बना के रखेंगे, ये देखने लायक है, या फिर फिर बीच रास्ता में साथ छोड़ देंगे, क्योंकि वही नीतीश कुमार है जब ए, इंडिया गठबंधन बनता है तो ये जाकर सभी पार्टी को ज्वाइन लेते हैं और सभी पार्टी को एक साथ लाते हैं खिलाफ मोदी जी के लड़ने के लिए, क्योंकि मोदी जी को पीएम पद से हटाना है और अभी मोदी जी के साथ है। और एक स्टेज पे बोलते हैं कि हम मोदी जी के साथ हैं, आ गए हैं तो अब यहीं रहेंगे, अब यहाँ से कहीं जाने वाले नहीं हैं। लेकिन उनके बातों पर नहीं तो बिहार के जनता और नहीं हिंदुस्तान के जनता भरोसा करती है कि वो कब पलटी मार देंगे, क्योंकि उनका नाम भी बड़े बड़े news channel, national TV channel पर पलटू राम कह के बुलाया जाता है, क्योंकि वो जिस तरीके से सबसे ज़्यादा मुख्यमंत्री बनने वाले कोई नेता है तो वो नीतीश कुमार जी है। तो नीतीश कुमार जी के देखने लायक है। और एक हाल फिलहाल में वीडियो वायरल हो गया कि तेजस्वी यादव के साथ बातचीत कर रहे हैं, ए, क्या क्या नाम है, नीतीश कुमार जी। तो इसके लेकर और लग रहा है लोगों की कि नहीं नहीं नहीं, ये ज़्यादा दिन तक टिकाने वाले सरकार को नहीं है, फिर पलटी मारेंगे और इंडिया के सरकार बनाएंगे। इंडिया के सरकार में क्या लोचा है वो चीज़ के बारे में हम वीडियो अगला बनाएंगे। और आपका क्या राय ज़रूर बताइएगा, क्या मोदी जी को किस वजह से इतना सीटों का नुकसान भरना पड़ा। उत्तर प्रदेश यूपी जो गढ़ माना जाता है कि हाँ बुलडोजर बाबा के नाम से कांपते हैं लोग, वहाँ पे इतना भारी नुकसान, पचास सीट का नुकसान हुआ है, जो कि पिछला बार साठ सीट जीते हुए थे, अस्सी सीट में से इस बार तीस सीट जीता है। और इससे बड़ी बात तो ये है कि सबसे बड़ा मुद्दा है कि अयोध्या का, और अयोध्या से BJP का हारना ये बताता है कि लोग अभी भी मंदिर और मस्जिद पे नहीं टिके हुए हैं, विकास के नाम पे टिके हुए हैं, रोजगार के नाम पे टिके हुए हैं, नौकरी के नाम पे टिके हुए हैं। तो ये चीज़ को देखना चाहिए सरकार को, और सरकार को इस चीज़ पे एक्शन लेना चाहिए। आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइए। क्या चार सौ पार का नारा सिर्फ हवाबाजी था, वो तो देख लिया आप लोग। और आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल।